Christmas आते ही शुरू हो जाते हैं हम होम बेकर के ढेर सारे काम और ढेर सारे ऑर्डर जो भी पेंडिंग होते हैं उसे जल्दी ले कैसा निपटाना है, कौन सी ट्रिक अपनाए भैया, कौन सा जादू लगा लें कि काम हमारा फटाफट से निपट जाए। और स्पेशली आजकल ना कप केक के बहुत सारे ट्रेडिशनल जो decoration होते हैं ना कि हाँ हमें बिल्कुल थीम वाइज ही चाहिए, हमें perfect red perfect green colour का हमें कप केक पे decoration चाहिए। और ये जो कप केक हमने बनाई है, ये कप केक की जो प्रीमिक्स है ना वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कल की वीडियो में। तो Christmas में हमें ना बड़े केक के साथ ना छोटे-छोटे कप केक के भी ना बहुत सारे decoration थीम वाइज हमें मिलते हैं कि हमको ऐसा वाला चाहिए, हमें ऐसे बना के दे दो। तो आज हम लोग वही कवर करेंगे। और ये हमें बनाने के लिए हमें चाहिए परफेक्ट ग्रीन और परफेक्ट रेड, जो हर बार सब लोग बोलते हैं कि दीदी हमारा तो बनता ही नहीं है। तो आज मैंने क्या किया है, पहले हल्का सा तीन चार ड्रॉप ग्रीन और तीन चार drop yellow colour, lemon yellow colour डाला है और कलर मैं फॉरेस्ट ग्रीन यूज़ कर रही हूँ। आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर लीजिए, बट मैं कलर मिस्ट का यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही एकदम परफेक्ट कलर बनता है। तो आप इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा, बट इसका कलर हाथ में नहीं लगेगा, मुंह में नहीं लगेगा और कड़वा बिल्कुल भी नहीं होगा। और ये मैंने मंगाया है प्रतिमा जी से, ये उनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और मैं कल की जो वीडियो अपलोड करूँगी ना उसमें भी मैं बहुत कुछ आपको दिखाने वाली हूँ, बताने वाली हूँ। कल की वीडियो बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो ये हमारा परफेक्ट ग्रीन हो गया है रेडी। अब सोचेंगे दीदी इसमें कितने ड्रॉप कलर डालेंगे कि हमें ऐसा कलर आएगा, तो कम से कम पंद्रह से बीस ड्रॉप आपको डालना ही पड़ेगा, बट एकदम से कड़वा नहीं लगेगा, मैं कह रही हूँ, क्योंकि मैं यूज़ कर रही हूँ और ये मुझे किसी कस्टमर को ही देना है, क्योंकि अगर कड़वा लगेगा, ख़राब लगेगा तो मैं खुद भी किसी कस्टमर को ये नहीं दूँगी, क्योंकि मेरी भैया दोबारा हमें ऑर्डर भी मिलना चाहिए ना, इसके लिए एकदम एकदम बढ़िया वाला कलर है ये, ठीक है। तो मैंने कपकेक के ऊपर क्या किया ना, छोटा-छोटा कपकेक बनाया है और ये कौन से प्रीमिक्स से बनाया है, कैसे बनाया है, इसकी वीडियो कल आप लोग को मिल जाएगी, ठीक है। एकदम एकदम जल्दी से साढ़े बारह बजे आ जाइएगा और हर बार थोड़ी पाँच दस मिनट मेरी वीडियो लेट आ जाती है ना, तो देख ज़रूर लिया करिए। तो अभी मैंने क्या किया, ऐसे ही पूरा वाइट वाइट हमें क्रीम लगानी है, नॉर्मल प्लेन क्रीम क्रीम है, मतलब इसमें मैंने कुछ भी नहीं मिलाया है, ठीक है। अब इसके ऊपर हम लोग जो decoration करेंगे ना ग्रीन और रेड से, उसमें आपको जिस भी फ्लेवर का केक आप बना रहे हैं वो एसेंस डाल सकते हैं। अगर चॉकलेट का बना रहे हैं तो चॉकलेट एसेंस डालिए, और अगर वनीला है, पाइनएप्पल है तो एसेंस डालना है, इमल्शन नहीं डालना है, क्योंकि हम लोग उसमें ग्रीन और रेड कलर का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। प्रॉपर दिखना चाहिए, इमल्शन डालेंगे तो नहीं दिखेगा। तो ये हमारी ऐसे ही पूरी हम रेडी करेंगे, एक बराबर करने की पूरी कोशिश करिए, जितना हो जाता है तो कर लीजिए, नहीं होता है तो भी एक तरीका बता देती हूँ कि कैसे करना है क्लीन। जैसे अपने घर की साफ़ सफाई कैसे करते हैं एकदम दिल लगा के, वैसे ही हमें जब भी कुछ बनाइए तो बड़े प्यार से बनाइए, बहुत बढ़िया निकल के आता है, मतलब उसका कलर, उसका decoration डिज़ाइन अगर हम दिल से बनाते हैं तो। आपको लेना है सिलिकॉन वाला ब्रश, ठीक है, और बढ़िया से ऐसे सिर्फ एक एक लाइन ब्रश कर दीजिए, बहुत ही सुंदर बने। तो उसके बाद आपको नोज़ल कौन सा लेना है वो देख लीजिए। तो नोज़ल आप कोई भी ले लीजिए जो आपके पास अवेलेबल हो, ऐसा नहीं है कि जो मैं बताऊंगी वही लेना है, ठीक है। तो मैंने एन वन ले लिया है यहाँ पे और हमारे कपकेक छोटे-छोटे बने हैं, मतलब मैंने छोटे ही बनाए हैं। अगर आपको बड़ा ऑर्डर है तो थोड़े बड़े बनाइए और ऐसे फॉन्डेंट के बो आप बना सकते हैं। एकदम कुछ नहीं किया मैंने, सिर्फ नॉर्मल रेक्टेंगल शेप में कट किया है, पीछे से मोड़ दिया है और ये बस आगे कट करके और एक मोती यहाँ पे चिपका दी और कुछ नहीं किया है। और ऐसे आप छोटे-छोटे टॉपर बना के लगा सकते हो। इसकी मैं एक प्रॉपर क्लास लेके आने वाली हूँ जिसमें ये सारी चीज़ें प्रॉपर डिटेल में बताई जाएंगी। अब बड़ी कम क्ला में जैसे आज हमारी ये वाली क्लास होने वाली है डोनट की, अगर आपको डोनट क्लास की वीडियो से मतलब एक बजे से पहले मिल जाती है ये वीडियो तो आप nine zero two nine four eight three seven one nine पे कॉल करके अपना सीट कंफर्म कर सकते हैं। उसकी आपको लाइफ टाइम वीडियो भी मिलेगी और ऑनलाइन की फ़ीस है सिर्फ ओनली वन नाइन्टी नाइन। बहुत कुछ उसमें सीखने को मिलेगा, फ्लावर बेड भी मिलेगा, डोनट भी मिलेगा, एकदम बढ़िया वाली रेसिपी आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो ये हमने बढ़िया से कपकेक को कर लिया डेकोरेट। आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, बट मैं जो लेके आऊँगी सेशन उसमें मैं बहुत कुछ सारे decoration भी दिखाने वाली हूँ आपको, ठीक है। बहुत जल्द लेके आऊँगी, तो कल वाली क्लास तो बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, रेड वाला क्रम डाल रही हूँ, ठीक है। आप इसमें क्रम किस किस तरीके से बनाते हैं, कौन कौन सी चीज़ से बना सकते हैं, ये सब कुछ आपको उस क्लास में देखने को मिलेगा। और ये हमने लगा दिया है Christmas का बढ़िया वाला सुंदर वाला टॉपर। कैसा लग रहा है? लग रहा है ना बहुत ही सुंदर। और ये मैंने कहाँ से लिया, बहुत सस्ते में ख़रीदा है। ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगी, ठीक है। तो ये मैंने कर लिया रेडी, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप प्रतिमा जी से मंगा सकते हो, वैसे मैं उनका नंबर आपको दे दूँगी, ठीक है। तो ये मैंने वापस से अपना फोर्टी सिक्स नंबर का नोज़ल ले लिया और मैंने इसमें जो डिज़ाइन है वो नॉर्मल सी डिज़ाइन कवर की है। फिर मैंने एन वन से ही क्या किया, पूरा अच्छे से एक रोज़ बना दिया और देखिए कलर कितना प्रॉपर आया है। आप प्रतिमा जी से एक बार कांटेक्ट करिए, वहाँ पर उनको सारे सामान मिल जाएंगे। प्रीमिक्स की तो भरमार मिलेगी उनके पास। और हाँ, अभी मैं मावा केक की एक रेसिपी भी शेयर करूँगी जिसमें मैं प्रीमिक्स से कवर करने वाली हूँ, कैसे बनाना है उसकी वीडियो भी बहुत जल्दी शेयर करूँगी। तो ये मैंने लिया है सिक्स बी नंबर का नोज़ल, जिससे मैं ग्रीन कलर और रेड कलर दोनों ही करने वाले। अगर इससे भी ज़्यादा आपको रेड चाहिए तो आप वो रेड कलर यूज़ कर सकते हैं, वो भी हाथ में नहीं लगने वाला है, मुंह में नहीं लगने वाला है, तो आप वो कलर ले सकते हैं, ठीक है। तो मैंने ये धीरे धीरे करके कर लिया कंप्लीट। और इसके ऊपर डाल रही हूँ गोल्डन वाले बॉल। अगर आपके पास ये है तो डालिए, नहीं है तो जो भी आपके पास स्प्रिंकल पड़े हो ना वो डाल दीजिए। वैसे लाल और हरा डालेंगे तो ज़्यादा ही सुंदर और गोल्डन, क्योंकि Christmas में बहुत चलता है ये। और ये Christmas का मेरे पास है कॉइन, ये भी मुझे प्रतिमा जी से ही रिसीव हुआ था, मैंने उन्हीं से मंगाया था, तो वो भी वहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है। तो बीच में यहाँ पर मैंने डाल दिया ढेर सारी मोती। अब आती है हमारी फाइनल जो सांटा बनाने की, सांटा बनाने की, तो वो कैसे बनाएंगे ये देखिए, कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट ये देखिए लग भी गया बेस। डायरेक्ट आपको क्या करना है, हम लोग फॉन्डेंट का यूज़ कर रहे हैं, ताकि अगर जिन्हें नहीं फॉन्डेंट पसंद हो वो निकाल के भी खा सकते हैं, क्योंकि क्रीम के ऊपर लगाएंगे तो मेल्ट होने के चांसेस बहुत रहेगा और डायरेक्ट हम कप केक के ऊपर लगाएंगे। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमारी क्लास में सीखने को मिलेगी जब हम मैं लेके आऊँगी अपना नया सेशन तभी, ठीक है। इसमें डाल दिया हमने एक नाक बना दिया वो गोल सा, और फिर अब बनाएंगे इसकी दाढ़ी। तो इसके लिए किसी भी हम लोग अलग कटर का यूज़ नहीं कर रहे हैं और जो क्लास होगी उसमें भी हम लोग किसी भी कटर का यूज़ नहीं करने वाले हैं, नॉर्मल बस ऐसे ही बनाने वाले हैं। ये देखिए, अब कट मतलब नॉर्मली अपने नॉर्मल कटर जो आती है ना फॉन्डेंट वाले, इसी से कट करके हम लोग सारे decoration करेंगे। तो हमारी क्लास आती ही ऐसी है भैया कि न तो हमें ढेर सारे टूल्स चाहिए, लेकिन फिर भी हम प्रोफेशनल ही दिखाएंगे। तो जिन्हें कम बजट में प्रोफेशनल तरीके से नॉर्मल घर की चीज़ों से कुछ सीखना हो ना, तो वो Gokul kitchen को ज्वाइन कर सकता है। तो ये हमारे हमने नीचे की दाढ़ी एक कंप्लीट कर ली, थोड़ा थोड़ा लगा दिया पानी या ग्लू अगर आपके पास है तो ग्लू लगा सकते हैं, वैसे नॉर्मली पानी से भी चिपक जाता है। ग्लू थोड़ी कॉस्टली होती है, अगर आपके बजट में है तो ले सकते हैं, नहीं तो वो कोई बात नहीं भाई, पानी जिंदाबाद, जिसका कोई कॉस्ट नहीं होता है और काम वही करता है जो वो ग्लू करता है, ठीक है। बस ये है कि ग्लू में पैसा लगता है और पानी में कोई पैसा नहीं लगता बस। अब मैंने नाक थोड़ी बड़ी थी तो मैं नाक थोड़ी छोटी कर रही हूँ, मैं और मेरी बेटी मिलके हम लोग ये बना रही है, ठीक है। ऐसा ये देखिए छोटा छोटा सा हमने आँख बना लिया ब्लैक कलर का, नीचे वाइट कलर का डॉट दिया जैसे हमारी आँख में होता है ना, सेम वैसे। और ये हमारा जो टोपी का जो ये है ना, ये बेचारा बार बार यहाँ वहाँ लुढ़क रहा था तो मैंने उसमें पानी लगा के चिपका दिया। अब लगा लेते हैं आँख और उसके बाद आ जाएगी मूँछ की बारी। तो ये हमने आँख भी लगा दी थोड़ा थोड़ा पानी लगा के, ठीक है। देखिए कितना क्यूट सा प्यारा लग रहा है, एकदम सुंदर सा सेंटा। ये हमने बना दी उसकी मूछें, और मूछें हो तो सिर्फ नत्थूलाल जैसी नहीं भैया, मूछें हो तो सेंटा जैसी भी रख सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है वाइट वाइट। ये देखिए ऐसे कुछ नहीं करना, नॉर्मली सिर्फ रोल करेंगे, साइड से थोड़ा सा बेंड करेंगे ऐसे। तो एक मूछ मैंने बनाई, एक मूछ मेरी बेटी ने बनाई और हो गई हमारी सेंटा की मूछ रेडी। कैसा लग रहा है ये छोटू सा क्यूट सा छोटे से कपकेक पे बना हुआ हमारा, अरे सॉरी सेंटा, <laughs> मैंने पांडा पता नहीं लग रहा बोल दिया, सेंटा। ये रेडी हो गया। अब ये हमारे फाइनल पूरे के पूरे जितने भी हमारे कपकेक थे वो रेडी हो गए और अब ये पैक होंगे और जाएंगे हमारे कस्टमर के पास जिन्हों जिन्हें मुझे ये देना है। अब मुझे पता है कि देखिए वो बहुत ही खुश होने वाले हैं। और ये Christmas से पहले क्यों Christmas की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि वो है ट्यूशन क्लासेस जहाँ पर वो बच्चों के साथ ही सेंटा की पार्टी करने वाले हैं, क्योंकि न्यू ईयर की करेंगे छुट्टी। और वैसे मैम कहीं जाने वाले हैं शायद, इसके लिए वो प्रॉपर पहले, और मुझे ये मौका मिला तो मैंने बोला भैया छोड़ूंगी नहीं, आप लोगों को भी बता दूं कि कैसे बनाया मैंने, ठीक है। और कल कप केक वाली सुंदर सी प्यारी सी एकदम मार्केट स्टाइल अगर फ्लफी जैसे डोनट का मैंने बताया था ना, एकदम सिंपल सा तरीका बताऊँगी, आप ट्राई करना, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। ये हमारी सुंदर सी जो कप केक है, मैंने अपनी बालकनी में शाम के थोड़े थोड़े उजाले में मैंने इसको शूट कर लिया, बहुत ही सुंदर दिख रहा था ये। और जैसा भी लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि ढेर सारी और Christmas की आपको decoration देखने को मिल जाए। एक मक्खी उड़ के गई इधर से, मैं उसको पकड़ती हूँ जब तक, और आप लोग पकड़िए क्लासेस को। और डोनट क्लास करनी है तो आज ही फटाफट से nine zero two nine four eight three seven one nine पर कॉल कीजिए।